जय हिंद सभी डिफेंस pensioner बंधु, आप सबों का मैं Narendra Kumar, wellness consultant, entrepreneur trainer, आज स्वागत करता हूं sparsh की ट्रेनिंग में। इस श्रृंखला में आप सब बाकी वीडियो भी आप देख ही रहे होंगे, जिसमें मैंने यह विचार किया, कई लोगों ने हमारे कमेंट सेक्शन में अलग-अलग तरह के सवाल पूछ रहे थे, तो हमें लगा कि एक श्रृंखला ही बना दिया जाए जिसमें एक-एक छोटी सी छोट बिंदुओं को भी कवर किया जाए। तो आज का विषय वस्तु है कि आप अपने प्रोफाइल को, यानी कि आप अपने व्यक्तिगत जानकारी जो कि सर्विस से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके नाम, पता, मोबाइल नंबर, अकाउंट डिटेल, तमाम जो जिसे प्रोफाइल कहा जाता है, इसे कैसे आप चेंज कर सकते हैं या करवा सकते हैं, इसके क्या प्रावधान हैं। तो अभी तक मैं यह उम्मीद करता हूं कि आपका माइग्रेशन हो चुका होगा, आपको यूजर क्रेडेंशियल मिल चुके होंगे, यानी कि यूजर आईडी और password मिल चुके होंगे, आप सक्सेसफुल लॉगिन कर लिए होंगे, आप जो मैंडेटरी डिक्लेरेशन होते हैं यह आपने दे दिया होगा, लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट कर दिए होंगे। तो अब ये सारे विषय पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, अगर आप नहीं देखे हैं ये सब पर तो आप हमारे प्लेलिस्ट में Living Happily में जाके देख सकते हैं। तो आज मुख्यतः मैं यही कवर करूंगा कि जब आप sparsh की वेबसाइट, जो कि हमेशा मैं एड्रेस बोलते रहा हूं, H T T P S colon double slash sparsh dot defence pension dot gov dot in को जब आप लॉगिन करते हैं क्रेडेंशियल के, तो आपको welcome screen आता है, जिसमें कि आपको रैंक के साथ welcome किया जाता है, आपका डैशबोर्ड खुल जाता है। यहाँ लेफ्ट साइड में तीन पैरेलल लाइन होते हैं, इसको क्लिक करना है, मीनू बटन इसे बोलते हैं। मीनू बटन को आप क्लिक करें और फिर आपको तमाम मीनू मॉड्यूल्स की तरह, सब मॉड्यूल्स की तरह दिखने लग जाते हैं, जिसमें कि मुख्यतः आपको ट्रैक स्टेटस दिखेंगे, लाइफ सर्टिफिकेट आइडेंटिफिकेशन दिखेंगे, माई प्रोफाइल दिखेंगे, grievances, projected tax summary, slab wise tax summary report, tax projection report, my document, service request etcetera. ये सब तमाम जान मीनू के रूप में यहाँ पर आपको राइट साइड में दिखने लग जाते हैं। अब आप, चूंकि मैं इस वीडियो में प्रोफाइल के बारे में बात कर रहा हूँ, तो आपको माई प्रोफाइल मॉड्यूल जो है उस पर क्लिक करना है और फिर उसमें सब मॉड्यूल भी रहता है, जिसमें कि आपको अपडेट पर्सनल डिटेल करने होंगे। आप अपना password जो क्रिएट किए थे, हमने बताया था कि किस तरह से अल्फा न्यूमरिक सेट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कंप्रोमाइज हो गया है तो आप यहाँ चेंज कर सकते हैं, मैनेज प्रोफाइल कर सकते हैं, अपने एम्प्लॉयमेंट री एम्प्लॉयमेंट के स्टेटस को चेंज कर सकते हैं। यानी कि आप अगर कहीं सेंट्रल गवर्नमेंट में, स्टेट गवर्नमेंट में, पीएसयू में, पीएसबी में कहीं कार्यरत हो गए हैं या वहां से भी निवृत्त हो गए हैं, तो इस स्टेटस को एम्प्लॉयमेंट री एम्प्लॉयमेंट स्विच है उसे चेंज कर सकते हैं। आप अपने प्रोफाइल को भी देख सकते हैं। अब मैं मुख्य बिंदु पर आऊं उससे पहले आपको बता दूं कि अगर इस चैनल में Living Happily में पहली बार आए हैं तो आप अवश्य ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और कमेंट के द्वारा आप पूछ सकते हैं, बेल आइकन अवश्य ही पुश करें। अभी तक तो मैंने आपको बताया कि आप किस तरह से आप वहां तक पहुंचेंगे। अब आपको करना क्या है, जब आपने पर्सनल व्यू को देखिए तो यहाँ एडिट के भी फैसिलिटी दिया हुआ है, व्यू और एडिट दोनों है। तो पर्सनल डिटेल को आप एडिट भी कर सकते हैं, जिसमें कि सर्विस डिटेल है, फैमिली डिटेल है, नॉमिनी डिटेल है, बैंक डिटेल है, इस तरह की तमाम इंफॉर्मेशन करीब आठ से दस टैब हैं। इन सारे टैब को बारी बारी से आप देख भी सकते हैं और चेंज भी कर सकते हैं। इसमें प्रमुखतः दो तरह की चेंजेज, बदलाव आप कर सकते हैं। पहला तो है जिसमें कि आपको करेक्शन के लिए ऑथराइजेशन चाहिए, यानी कि आपके जो रिकॉर्ड ऑफिस हैं, कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, जिनके पास आपका सीट रोल है, आपका सर्विस का पूरा रिकॉर्ड है, पीपीओ का कॉपी है, ये सबसे वो वेरीफाई करेंगे तब वो ऑथराइज करते हैं। और दूसरा तरह का होता है जो कि स्ट्रेट थ्रू होता है, आप तुरंत डालें और तुरंत हो जाएगा। तो अब मैं यहाँ बताऊंगा थोड़ी सी बारीकी कि कौन-कौन से वो डिटेल्स हैं जिसे आप स्वतः ही चेंज नहीं कर पाएंगे। तो इसमें प्रमुखतः आते हैं जो कि आपको क्या होगा, रिकॉर्ड ऑफिस या आपके डिफेंस सिविलियन के लिए रिकॉर्ड ऑफिस नहीं होते हैं, उस उनके स्टेशन हेडक्वार्टर कहलाते हैं, एसएचओ, उनके पास रिकॉर्ड होते हैं, उनके पास अथॉरिटी होता है इसे चेंज करने के लिए। या pcda allahabad, कई ऐसे डिफेंस सिविलियन का है जो कि pcda allahabad ही सारे रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, तो वो वेरीफाई करेंगे और तब करेंगे, तब वो आपको इफेक्ट में आएगा, जो कि हो सकता है कई बार सात दिन भी लग जाते हैं या महीना भी लग जाते हैं। तो ये तरह की जो महत्वपूर्ण जानकारी है, बहुत ही स्पेसिफिक है, जिसमें कि आते हैं आपके नाम हो सकते हैं, जन्म दिवस हो सकते हैं, आपके लिंग हो सकते हैं और मैरिटल स्टेटस, इस तरह की कई जानकारियां हैं जिसे कि आप स्वतः अपने नाम को चेंज नहीं कर सकते हैं, डीओ भी चेंज नहीं कर सकते हैं, मैरिड अनमैरिड डाइवर्सी ये सब नहीं कर सकते हैं, और जेंडर मेल फीमेल ये सब भी चेंज नहीं कर सकते। तो ये सब आप समझ ही पा रहे होंगे कि कितने वाइटल क्रूशियल इंफॉर्मेशन है जिसका अधिकार आपके पास नहीं है चेंज करने का, ये रिकॉर्ड ऑफिस ही चेंज कर सकते हैं। दूसरी तरह की जानकारी जो होती है स्टेट थ्रू जिसे बोलते हैं, इसमें आप अपना एड्रेस जो कि अभी आप रिजाइड कर रहे हैं, रिटायरमेंट के टाइम आपने सीट रोल में कुछ दिया, डिस्चार्ज बुक में कुछ है, पीपीओ में भी कुछ है, लेकिन अभी आप कहीं और रिहेबिलिटेट हो चुके हैं, तो आप एड्रेस स्वयं चेंज कर सकते हैं। इसके साथ ही आप अपना मोबाइल नंबर, आपने सिम चेंज कर लिया, ऑपरेटर चेंज कर लिया, तो आप मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, अपना ईमेल आईडी चेंज कर सकते हैं या अपडेट कर सकते हैं। बैंक डिटेल्स, इसका मतलब है आप बैंक को चेंज कर सकते हैं, अकाउंट नंबर चेंज कर सकते हैं, उसके आईएफएससी डिटेल्स, ये अगर आपने बैंक को स्विच किया है तो ये सब चेंज आप स्वयं कर सकते हैं। ये सब के लिए सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट होते हैं, जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड, ये सब अपडेट करते हैं तो उसके पीडीएफ या इमेज फॉर्मेट में आपके पास रेडिली अवेलेबल होना चाहिए, आपके कंप्यूटर में, लैपटॉप में, मोबाइल जहां से कर सके, ताकि तुरंत इसे अपलोड करना होता और तुरंत के तुरंत ही दो मिनट के अंदर ही प्रोसेस्ड कंप्लीटेड दिखाता भी है, यानी कि ये सब इंस्टेंटली हो जाते हैं। तो आपको दो तरह की मैंने बताया प्रोफाइल में। इससे पहले मैं बता चुका हूं कि किस तरह से आप sparsh का पीपीओ डाउनलोड करेंगे, कोरिजेंडम अगर जारी हुआ तो कोरिजेंडम कैसे करेंगे, फॉर्म 16 कैसे करेंगे, और टैक्स सबमिशन, आप टैक्स आपको डिक्लेरेशन करना है तो कैसे टीडीएस से बचने के लिए, ये सब तमाम हमने अपने पिछले वीडियो में किया है, तो आप प्लेलिस्ट से भी जाके देख सकते हैं। ये सब जब प्रोफाइल आपने चेंज किया, एडिट किया, तो जो एडिटेबल है यहाँ एरो मार्क है, उस एरो सिंबल को आप जब क्लिक करेंगे तो आपको एडिटिंग के लिए छोड़ेगा, नहीं तो ओनली व्यू के लिए छोड़ता है। सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट कीजिए और जैसे ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं या आपका एडिटिंग कंप्लीट हो जाता है, जब सेव करते हैं, सेव एज ए ड्राफ्ट भी कर सकते हैं और फाइनल सेव भी कर सकते हैं। जब फाइनल सेव करते हैं तो आपको एक प्रॉम्प्ट मैसेज आएगा, you have saved your data successfully, submit आपने सक्सेसफुली कर लिया, इस तरह से मैसेज आ जाते हैं। और इसके साथ ही आपके मोबाइल पर भी एक आईडी आते हैं कि आपने इसके तहत आपने किया कि अगर आपके बदले कोई और कर रहा है, कोई फ्रॉड हो रहे हैं, तो इसका जानकारी भी आपको एसएमएस के द्वारा, ईमेल के द्वारा हो जाता है। तो ये सब तमाम जानकारी अगर आप रखेंगे तो आपके साथ फ्रॉड भी नहीं होगा और प्रॉपर इंफॉर्मेशन आपको दर्ज रहेगा। ड्यू डिलीजेंस आपको खुद देखना है, कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है, कंप्रोमाइज नहीं करना है, आपका जो पूरा डिटेल्स है। और मैं सदैव बोलते रहा हूं, जो यहाँ मास्टर डिटेल है, आपका पहली बार जो ओरिजिनल पीपीओ इशू हुआ था, यही यहाँ मास्टर डाटा के रूप में काम करता है sparsh में। या फिर इसके बाद अगर कोई कोरिजेंडम पीपीओ जारी हुआ है तो वो भी लागू हुआ या नहीं। कई लोग हैं जो कि स्पाउज के नेम या कई खुद के ही रिटायर हुए हैं किसी और रैंक से, बाद में एचएफओ ऑनरी आया तो sparsh में ऑनरी आया कि नहीं, बाद का जो कोरिजेंडम पीपीओ, कई लोगों का दो तीन कोरिजेंडम पीपीओ आता है, वो सारे कोरिजेंडम का जो सार है बैंक में तो सब लागू होते गया था, यहाँ पर लागू हुआ कि नहीं, अगर नहीं हुआ तो उसे आप चेक कीजिए, अगर एडिट करने को छोड़ता है तो एडिट कीजिए, नहीं तो आप सर्विस रिक्वेस्ट में दीजिए, ग्रीवियंसेस में दीजिए। आप ये हमेशा प्रयास कीजिए कि प्यूरिफाई करके रखिए। और जो पीपीओ में है डाटा, जो कुछ भी नाम हो, डेट ऑफ बर्थ हो, वही आपके आधार में भी होना चाहिए, नहीं तो फिर लाइफ सर्टिफिकेट जब जीवन प्रमाण के तहत जमा करेंगे तो अगेन डेमोग्राफी फेल, इस तरह की आपको परेशानी होगी, मेंटल एगोनी होगी। तो आप सदैव प्रयास कीजिए पीपीओ के अनुसार ही अपने आधार को भी प्यूरिफाई कर लीजिए। आधार में भी नेम एक बार कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ भी कर सकते हैं चेंज एक बार, एड्रेस जितना बार चाहें उतना बार आधार में चेंज कर सकते हैं, महज पचास रुपये के दे के। तो वहाँ भी प्रावधान दिया हुआ, ये सब प्रावधान को आप तक पहुँचाना इस ट्रेनिंग के माध्यम से और अंततः करना तो आपको ही है। तो उम्मीद है आप ये सब प्यूरिफिकेशन करेंगे, हमारे ट्रेनिंग से लाभान्वित होते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप अपने जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हमारे साथ बिताते हैं और हमारे ऊपर और भी जान जिम्मेवारी आ जाती है कि मैं आपको प्रमाणिक सूचना दूं, जानकारी दूं, ट्रेनिंग दूं। और अगर आपको लगता है कि ये मैं स्क्रीन के द्वारा ऑनलाइन करके दिखाऊं तो आप कमेंट के माध्यम लिखें, मैं ऑनलाइन ट्रेनिंग भी दे सकता हूं। एक एक स्क्रीन स्लाइड बना के या डायरेक्ट मैं वेबसाइट पर ले जाके भी आपको दिखा सकता हूं। तत्काल आपके कमेंट का मुझे इंतजार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, फिर से मिलता हूं। जय हिंद सभी फौजी pensioner बंधु को।